गाड़ी के पीछे दौर लगा रहे इस बैल को देखिए आमतोर पर बैल कभी यूँ किसी गाड़ी का पीछा नहीं करते लेकिन इस बैल ने जब देखा कि उसकी दोस्त गाए को गाड़ी में लाद कर कहीं और ले जाया जा रहा है तो वो बेचैन हो उठा और गाड़ी के पीछे दौर लगा दी बताया जा रहा है कि बैल लगभग एक किलो मीटर तक गाड़ी का पीछा करता रहा ड्राइवर को पहले लगा कि बैल जादा दूर तक नहीं आएगा लेकिन बैल को इतना परिशान होता देख उसने भी गाड़ी रोक ही दी बताया जा रहा है कि गाड़ी पर जिस गाड़ी को ले जाया जा रहा था वो एक किसान की थी जिसने आर्थिक परिशानी की वजह से उसे किसी को बेच दिया था लेकिन बेल अपनी दोस्त गाए को यू जाने देने के लिए राजी नहीं था और गाड़ी को रोकने के लिए उसके पीछे दोड़ पड़ा गाए की प्रती बेल के इस अध्भुत प्यार ने इस थानी लोगों को भावु कर दिया लेकिन सौदा तो हो चुका था चुकि मामला अब भावनाओं से जुड़ गया था तो एंट्री हुई नेताओं की तमिलनाडू के डेपुटी सीम ओ पनीर सिल्वम के बेटे जैप्रदीप मौके पर पहुँचे गाए का सौदा रद हुआ और उसे स्थानी मंदिर को सौप दिया गया फिर गाए और बैल को फूल मालाय पहनाई गई और दोनों दोस्तों को फिर मिला दिया गया मदुरे में एक गाए और बैल के इस नहीं की ये सच्ची कहानी सोशल मीडिया पर खूप शेयर हो रही है NBT Online की रिपोर्ट